नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar India और मैं हूं आपके साथ चंद्रश्री राजपूत। सिनेमा हॉल की खाली पड़ी कुर्सियों के बीच brahmastra को हिट कराने वाले एजेंडे की पोल खुल चुकी है। इस बात का खुलासा खुद यूजर्स ने किया है, जो ये फिल्म एक देखकर आए हैं उन लोगों ने ही इस बात की पोल पट्टी खोल दी है। एक यूजर्स ने तो तीखा व्यंग करते हुए ये लिख दिया है कि हाँ भाई, मैं तुमसे सहमत हूं, इंडिया में 350 करोड़, ओवरसीज कलेक्शन में 150 करोड़, धरती पर कलेक्शन 550 करोड़, दूसरे प्लेनेट से कलेक्शन 760 करोड़ और पूरे यूनिवर्स से 2500 करोड़ का कलेक्शन। वाकई में मास्टरपीस मूवी है, great story, great screenplay. Brahmastra release तो हो गई है दोस्तों, लेकिन अभी भी इसका बज़ जो है वो लोगों में बना हुआ है। वो इसलिए क्योंकि brahmastra पहले से ही boycott का शिकार हो रही थी और जिसके बाद ये पिक्चर रिलीज हुई तो अब इस पिक्चर के ऊपर अब नया बवाल खड़ा हो गया है। फिल्म मेकर्स दावा कर रहे हैं कि ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुई है, लेकिन सिनेमा हॉल के अंदर के हालात तो तस्वीर कुछ और ही बयां कर रही है। जिन लोगों ने इस फिल्म को देखा है वो अब इस फिल्म पर हंस रहे हैं कि फिल्म के डायरेक्टर ने वीएफएक्स के नाम पर सस्ती लाइट्स दिखाकर पब्लिक का उल्लू बनाया है और अब brahmastra देखकर आए यूजर्स इस फिल्म की हकीकत बयान कर रहे हैं। लोग खाली पड़े थिएटर्स के वीडियोस और फोटो शेयर कर रहे हैं सोशल मीडिया पर और प्रोड्यूसर्स karan johar और डायरेक्टर अयान मुखर्जी से सवाल पूछ रहे हैं कि जब सिनेमा घरों में ऑडियंस ही नहीं है तो आखिर ये आंकड़े कहां से आ रहे हैं? इतनी बुरी तरह से पिटी इस फिल्म को आखिर कौन है जो हिट करवाने का झूठा बिगुल बजा रहा है? Brahmastra की जो स्थिति है वो जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दरअसल सोशल मीडिया पर कुछ स्क्रीनशॉट शेयर किए जा रहे हैं जो इस फिल्म के कलेक्शन के आंकड़ों के बारे में है। असल में उतने टिकट्स बिके ही नहीं हैं जितने की बताए जा रहे हैं और तो और एडवांस बुकिंग से आने वाला कलेक्शन का रिपोर्ट भी उसी को फर्जी बताया जा रहा है। कहीं ना कहीं ये केवल एक मीडिया स्टंट है जिसके जरिए brahmastra को जो है हाइप और क्रेज को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है। यूजर्स इसे एक डिजास्टर मूवी बता रहे हैं और सोशल मीडिया पर अब एक के बाद एक व्यूवर्स जमकर इसकी धज्जियां उड़ा रहे हैं। एक यूजर ने लिखा है थिएटर में सीट बुकिंग का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए, जिसमें कि ये दिखा रहे हैं कि ज्यादातर सीटें खाली पड़ी हुई है। इसको शेयर करते हुए यूजर चुटकी लेते हुए लिख रहा है कि ब्रेकिंग, brahmastra 1000 करोड़ की तरफ बढ़ रही है, इसीलिए ऑडियंस ने अपनी सीट छोड़कर जमीन पर बैठकर मूवी देखने का फैसला किया है, इस वजह से सारी सीटें उपलब्ध है। क्या फिल्म है? तो कोई इस फिल्म को karan johar की प्लानिंग बता रहा है, तो किसी ने कहा कि karan johar और गैंग पब्लिक को पागल समझते हैं। एक ने तो इस फिल्म पर ईडी की जांच करवाने तक को कह दिया। अब आप ही बताइए कि जिस फिल्म को खुद व्यूअर्स ही बकवास बता रहे हैं उस फिल्म को फिल्म मेकर 100 करोड़ पार कैसे बता सकती है? आप खुद देख सकते हैं कि कैसे सोशल मीडिया पर ये जो स्टेटस है वो उससे अटा पड़ा हुआ है। कितने सारे ऐसे ट्वीट्स हैं जो आपके सामने हम स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं जिससे आपको हकीकत पता चलेगी इस पिक्चर के बारे में।
सुर्खियों में यह भी बात आ रही है कि उनके अनुसार थ्री में एक करोड़ से ज्यादा, टू में एक डेढ़ लाख से ज्यादा, I max three में Brahmāstra के 35 लाख टिकट बिके हैं। इस तरह से शुरुआती आंकड़ों के अनुसार पहले दिन की एडवांस बुकिंग में Brahmāstra ने हिंदी में तकरीबन एक करोड़ से ज्यादा का कारोबार किया है। और एक जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है वो आपको बता दें, Brahmāstra को 800 स्क्रीन पर रिलीज किए जाने की बात सामने आई थी। Brahmāstra को सबसे ज्यादा फायदा साउथ ऑडियंस से फिलहाल मिलता दिख रहा है, लेकिन जब हकीकत की पड़ताल हुई तो पता चला कि कई शहरों में एक भी टिकट नहीं बिके हैं। आपको बता दें कि दर्शकों का ऐसा मानना है कि फिल्म की कमाई को लेकर उनसे झूठ बोला जा रहा है, अलग-अलग प्रकार के आंकड़े दिखाए जा रहे हैं। इसके अलावा कंगना रनौत ने भी बीते दिनों इस फिल्म की कमाई को लेकर चौंकाने वाला खुलासा किया था, जिसके बाद दर्शकों का शक और गहरा हो गया। फिलहाल मेकर्स की तरफ से फिल्म की कमाई 225 करोड़ रुपए बताई जा रही है, जबकि दर्शकों को लगता है कि एक्चुअल आंकड़ा कुछ और है, जिसके बारे में दर्शक इस फिल्म के मेकर्स और फिल्म का जमकर मजाक उड़ा रहे हैं और यहां हम इसी बारे में बात कर रहे हैं। आपको बता दें कि जहां इस फिल्म की कमाई को लेकर 225 करोड़ रुपए के ऊपर के दावे किए जा रहे हैं, वहीं ऐसी खबरें सामने आ रही है कि भारत में इस फिल्म ने सिर्फ 140 करोड़ रुपए के आसपास की कमाई की है और चौथे दिन में ये आंकड़ा छुआ है। जहां फिल्म के रिलीज होने की तमाम तरह के बस बने हुए थे और लग रहा था कि फिल्म एक सफल फिल्म होगी, वहीं इस फिल्म के आते ही ये फिसड्डी साबित हो गई। तो वहीं कोई फिल्म को इतना खराब बता रहा है और उसके पैसे बर्बाद हो गए हैं, ऐसे भी व्यूवर्स मजाक कर रहे हैं, बता रहे हैं और हकीकत बता रहे हैं, जमीनी हकीकत इस पिक्चर के बारे में। और कुछ दर्शक अब सिनेमा घरों की खाली सीटों की वीडियो डाल रहे हैं। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अब इस फिल्म को नासा में भेजना चाहिए, ये पता लगाने के लिए कि आखिरी खाली थिएटर में इस फिल्म ने इतने करोड़ रुपए कैसे कमा लिए। कुछ दर्शकों का कहना है कि Brahmāstra ने 1000 करोड़ रुपए की कमाई का रिकॉर्ड सेट किया है, लेकिन किसी अलग ही प्लेनेट पर। इसके अलावा लोग फिल्म को लेकर भी मजाक बना रहे हैं। यहां तक कि दर्शकों ने कुछ रिएक्शन भी सामने आए हैं जहां दर्शक फिल्म की कमाई को लेकर मजाक बना रहे हैं। व्यूवर्स ही नहीं, द कश्मीर फाइल्स के डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री ने भी एक ट्वीट कर किया है जिसमें उन्होंने इस फिल्म को लेकर कुछ कहा है जो कि बहुत चर्चाओं में है। विवेक ने एक रिपोर्ट सोशल मीडिया पर शेयर की है जिसमें उन्होंने दावा किया है कि Brahmāstra की वजह से एक बड़ी सिनेमा चेन को 800 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। प्रकाश झा ने अपने इंटरव्यू में भी ऐसा ही कुछ कहा है। आपको बता दें कि प्रकाश झा ने एक इंटरव्यू दिया था जिसमें bollywood को नसीहत देते हुए उन्होंने ये कहा कि इन लोगों को, यानी bollywood के लोगों को लगता है कि बड़े स्टार्स की बदौलत किसी भी फिल्म को हिट करा लेंगे, लेकिन दर्शक अच्छी स्टोरी, अपने बीच की कहानी देखना ज्यादा पसंद करते हैं। ये वाकई में दयनीय स्थिति है। इंडस्ट्री को अपने भीतर चिंतन करने की जरूरत है, नहीं तो जिस जनता ने इन्हें स्टार बनाया है वही इन्हें डुबो भी सकती है।
शायद प्रकाश झा ने जो कहा है वो हकीकत बनता जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके के हालात अभी bollywood में दिख रहे हैं उसे देखकर तो यही लग रहा है कि अब bollywood फिल्में ही नहीं बल्कि पूरा bollywood ही डूबने की कगार पर खड़ा है। अभी हालातों को देखकर लगता है कि bollywood के सितारे अभी गर्दिश में चल रहे हैं। तो क्या brahmastra के झूठे कलेक्शन से ही फिल्म मेकर्स और karan johar अपने दिल को तसल्ली दे रहे हैं? क्योंकि सच्चाई क्या है वो तो सब आपके सामने हमने रख दी है। अब आपका क्या कहना है इस पूरे वीडियो को लेकर, जिस तरीके के कलेक्शन के रिकॉर्ड्स की सच्चाई लोग खुद सोशल मीडिया पर डाल रहे हैं, हम ऐसा नहीं कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने खुद ये बताया कि थिएटर्स जो है वो आधे खाली पड़े हुए हैं, सीटें खाली हैं, देखने के लिए कोई भी नहीं है, गिने चुने लोग उस थिएटर में मौजूद थे। और जिस तरीके की फिल्म मेकर्स जो इस बात का दावा कर रहे हैं कि ये फिल्म जो है वो 125 करोड़ के पार हो चुकी है, लेकिन ये सारे वादे और ये सारे दावे जो हैं वो झूठे साबित हो रहे हैं, क्योंकि जनता जो है वो सब जानती है और जनता ही सबसे सटीक जो है इसके अंदर विश्लेषण दे सकती है कि फिल्म कैसी है, रिव्यू उन, उनको पता है, उन्होंने दिया है। और यकीन मानिए जो भी ये पिक्चर देखकर आया है उसने इसका मजाक ही बनाया है कि सस्ती लेजर लाइट से उन्होंने वीएफएक्स का भी मजाक बना दिया इस पिक्चर को बनाकर। तो अयान मुखर्जी की 11 साल की मेहनत अब आप देख लीजिए आपके सामने है कि क्या रंग लेकर आई है। खुद उन्होंने भी नहीं सोचा होगा कि 11 साल बाद जब वो पिक्चर लेके आएंगे तो वो कुछ ऐसी बनेगी। खैर, आपका क्या कहना है इस पूरे वीडियो को लेकर, और आप brahmastra अगर देखकर आए हैं तो आपकी क्या रिव्यूज है मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे जरूर लिख के बताइएगा। हमारे चैनल यानी कि Khabar India को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। नमस्कार।